उसे गुस्सा बहुत जल्दी आता है। उससे कोई चीज़ गलत बर्दाश्त नहीं होती है।
सलमान खान के हेयर रिस्टोरेशन प्रोसीजर एक काफ़ी कॉमन टॉपिक है और इनफैक्ट काफ़ी लोग इससे अवेयर भी है कि सलमान भाई ने कुछ ना कुछ हेयर ट्रीटमेंट लिया हुआ है, क्योंकि जो उनकी पहले की कंडीशन थी बालों की और उससे जो है हम उनकी हाल फ़िलहाल की कंडीशन कंपेयर करते हैं, वहाँ पर काफ़ी हमें डिफरेंट टाइप का एक हेयर टेक्सचर, एक हेयर क्वालिटी देखने को मिलती है। और स्पेशली जो फ्रंट हेयर लाइन वाला पार्ट है वहाँ पर तो बहुत ही डिफरेंस जो है हमें काफ़ी ऑब्वियस हो जाता है। अब इनकी कुछ ऐसे भी इमेजेस हैं जिसके अंदर हेयर ट्रांसप्लांट के अलावा हमें हेयर पैच या हेयर विग का भी यूज़ हुआ हुआ लग रहा है, क्योंकि आप नोट कर सकते हैं इन इमेजेस के अंदर जो एक हेयर की डेंसिटी है और एक हेयर लाइन के अंदर हमें एक एक्सेसिवली कालापन देखना, देखने को मिल रहा है। ये दर्शाता है यहाँ पर कि कुछ ट्रांसप्लांट के अलावा कोई ट्रीटमेंट का यूज़ लिया गया है, क्योंकि ट्रांसप्लांट से मैं बता दूंगा इस कभी भी इस टाइप का जो एक हैवीनेस और एक फ्रंट में इतना ज़्यादा ब्लैकनेस और बिल्कुल जो बालों का यहाँ पर टेक्सचर हमें चेंज देखने को मिल रहा है, ऐसा जो है ट्रांसप्लांट से फिलहाल पॉसिबल नहीं हो पाया। और यही कुछ हमें जो है सलमान की इमेजेस के अंदर देखने को मिल रहा है। अब हो सकता है कि यहाँ पर जो है इन्होंने जो जो पैच का यूज़ है वो इसलिए किया हो क्योंकि वहाँ पर जो उनकी एज है वो कम थी और इनको मूवीज़ वगैरह के अंदर जो उनके रोल प्ले करने होते थे वो भी एक यंग लड़के, एक जवान आदमी के प्ले करने होते थे, और इस वजह से हो सकता है कि उन्होंने वहाँ पर घना एक हेयर पैच जो है उसका उपयोग लिया हो, क्योंकि जो ट्रांसप्लांटेशन है वो हाल फिलहाल में ही लास्ट पाँच से दस साल में ही ज़्यादा हैवी इंप्रूवमेंट हो पाया उसके अंदर। उससे पहले जो ट्रांसप्लांट के प्रोसीजर होते थे वो इतने ज़्यादा एडवांस नहीं थे। इनफैक्ट जब सलमान का हेयर लॉस स्टार्ट हुआ था तो इनकी एज अराउंड 25-26 के आसपास थी जब इनका इनिशियली हेयर लॉस स्टार्ट हुआ था, जो इनकी इमेज अवेलेबल है ऑनलाइन उसका हम नोट कर सकते हैं, जो रिसीडिंग हेयर लाइन हुई और थोड़ा बहुत क्राउन पे लॉस हुआ, तो उस टाइम में जो अवेयरनेस है हेयर लॉस के ट्रीटमेंट को रिलेटेड वो इतना नहीं था। तो हो सकता है वहाँ पर जो इन्होंने डेंसिटी वगैरह मेंटेन करने के लिए कुछ टाइम के लिए जो कुछ मूवीज़ के अंदर हेयर पैच का उपयोग लिया हो, जैसे कि तेरे नाम का एक हेयर स्टाइल काफ़ी फेमस हुआ था, लेकिन गाइज यहाँ पर इमेजेस अगर आप देखेंगे उसमें नोट कर सकते हैं कि साफ साफ जो है ये हेयर सिस्टम लग रहा है मेरे ओपिनियन में। आप क्या फील करते हैं गाइस इन इमेजेस के बारे में? आपको क्या लगता है सलमान ने हेयर पैच का यूज़ किया होगा उस टाइम पे, और अगर यूज़ किया था तो आप क्या फील करते हैं क्यों यूज़ किया होगा? अगर मेरे को अपना ओपिनियन देना हो तो यहाँ पर हो सकता है सलमान भाई को उस टाइम पे ट्रांसप्लांट से डिजायर्ड रिजल्ट ना मिल पा रहा हो, या फिर उनको लगा हो कि ट्रांसप्लांटेशन प्रोसीजर जो है वो इतना सक्सेसफुल नहीं है, इस वजह से उन्होंने जो है थोड़ा टाइम के लिए पैच वगैरह का उपयोग ले लिया हो। और मूवी जैसे कि मुझसे शादी करोगी और तेरे नाम और एक आध मूवी और आई थी उस टाइम पे, उनके अंदर जो है इनका ये वाला लुक काफ़ी कॉमनली स्पॉट हो सकता है। So I hope guys you find this video informative, और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से लाइक भी कर जाना। Have a great day guys.